नमस्कार दोस्तों, smartDIYer में आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं एक प्रेशर वॉशर के बारे में, जो कि आपको आता है गोल्डन बुलेट की तरफ से, जिसका मॉडल नंबर है P W T seven five zero one. दोस्तों, ये जो मशीन आता है आपको इंडक्शन मोटर के साथ आता है। प्रेशर वॉशर में आपको दो प्रकार का मोटर मिलता है, एक इंडक्शन मोटर वाला होता है और एक जो होता है हमारा यूनिवर्सल मोटर। यूनिवर्सल मोटर वही होता है जो कि हमारे ड्रिलिंग मशीन में लगता है या हमारे एंगल ग्राइंडर में लगता है, और उसमें जो है आपको पता है ऑलरेडी उसमें ब्रश लगता है। इंडक्शन मोटर जो है हमारे जो घर के जो वाटर पंप वगैरह होते हैं उसमें आपको इंडक्शन मोटर आता है, उसमें किसी प्रकार का भी आपको ब्रश नहीं लगता है और वो लगभग जो है वो मेंटेनेंस फ्री होते हैं। तो ये जो मशीन आप देख रहे हैं ये मेंटेनेंस फ्री वाला मशीन है, यानी कि इसमें आपको ब्रश वगैरह नहीं लगता है क्योंकि ये इंडक्शन मोटर के साथ आपको आता है। तो दोस्तों, इस मशीन का जो मेन स्पेसिफिकेशन है जो कि आपको जानना है जब भी आप एक प्रेशर वॉशर खरीदते हैं, तो वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। इसका जो प्रेशर आउटपुट है ये 160 बार से, और ये जो मोटर का जो रेटिंग है ये 3 HP है। और ये जो मशीन है ये आपको 7.5 लीटर तक का पानी को कंज्यूम करता है एक मिनट में। और इस मशीन को मैं 2 हफ्ते से इस्तेमाल कर रहा हूँ। एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता दूँ, ये जो मशीन है बहुत ही साइलेंट है क्योंकि इसमें एक इंडक्शन मोटर लगा हुआ है। अगर आप कोई भी दूसरे सस्ते प्रेशर वॉशर लेते हैं उसमें आपको यूनिवर्सल मोटर आता है जो कि आपको वो बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं, आजू बाजू वालों को दिक्कत होता है। तो अगर आपको एक साइलेंट मशीन लेना है तो आपको इंडक्शन मोटर वाला ही आपको मशीन खरीदना चाहिए। और जब आप इस मशीन को खरीदते हैं तो इस मशीन के साथ आपको क्या-क्या मिलता है ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। इस मशीन के साथ जो है आपको इसका होस Pipe मिलता है जो कि आपको 8 मीटर का है। इसका जो क्वालिटी है एकदम बढ़िया क्वालिटी का ये होस Pipe है। आपको एक स्प्रे गन मिलता है। स्प्रे गन का एक एक्सटेंशन होता है जहाँ पे सामने की तरफ इसका नोजल होता है। ये इसका हैंडल है और ये जो है एक एक्सेसरी होता है जो कि आप इस Pipe को इसके ऊपर माउंट कर सकते हैं। और इसके साथ कुछ एक्सेसरीज दिए हैं ताकि आप इस मशीन का स्प्रे गन जो है मशीन के ऊपर रख सके और जो केबल है वो भी आप मशीन के ऊपर रख सके। आपको एक इनलेट वाटर फिल्टर दिया जाता है जो कि आपको 16 mm का आउटर डायामीटर वाला है। ये अंदर का जो गैप होता है वो 8 mm का होता है। अगर आपको इसके ऊपर Pipe लगाना है तो आपका Pipe जो है वो 19 mm का होना चाहिए। इसके साथ आपको एक मैनुअल भी मिलता है। मैनुअल के पीछे साइड में एक सुई दिया है ताकि इस सुई के मदद से आप इस स्प्रे गन के जो नोजल होता है उसको आप क्लीन कर सके। उसके साथ जो है आपको नॉर्मल जो वारंटी कार्ड होता है और आपका एक गिफ्ट कार्ड होता है वो सभी दिया है इन्होंने। और इस मशीन को असेंबल करने के लिए जो भी स्क्रू लगते हैं सभी आपको इस मशीन के साथ ही आते हैं। दोस्तों, मशीन जो है कुछ इस प्रकार का आपको दिखता है सामने से। ये जो मशीन है ये ट्रॉली टाइप वाला मशीन है, इसमें आपको टायर वगैरह आता है क्योंकि ये जो मशीन है ये थोड़ा सा भारी है, यानी कि इसका जो वजन है वो 18 केजी है। तो 18 केजी इधर उधर आपको उठा के लेने में तकलीफ होता है, इसके लिए जो है आपको यहाँ पे व्हील्स दिया है। दोस्तों, ये जो है ये इसका सोप वाटर का टांकी है जो कि आपको बहुत ही कम मशीन्स में मिलता है। सामने की तरफ आपको दो नॉब दिए हैं, ये ऑन करने के लिए और बंद करने के लिए होता है। और ये वाला जो है ये आपका जो डिटर्जेंट होता है उसको कम ज़्यादा करने के लिए होता है।
और दोस्तों नीचे की साइड में यहाँ पे आउटलेट दिया है जहाँ पे आप इस मशीन का वॉश Pipe कनेक्ट करते हैं। और इस मशीन का जो पावर कॉर्ड है ये आपको पाँच मीटर का आता है। और इस मशीन का जो पानी का सप्लाई होता है यहाँ पे पीछे की साइड में दिया है। यहाँ पे जो मैंने आपको इसके पहले फिल्टर दिखाया वो यहाँ पे लगता है। और अभी हम इस मशीन का सबसे खास फीचर यानी कि Automatic Shampoo Dispenser के बारे में बात करेंगे। दोस्तों यहाँ पे एक टांकी दिया है ऊपर के साइड में, जिसको खोल के जो है आप इसके अंदर शैम्पू का वाटर जो है आप इसमें भर सकते हैं। शैम्पू का जो लिक्विड आता है वो आप भर सकते हैं। इसमें आपको पाउडर वगैरह नहीं भरना है। और ये जो मशीन है आपके ज़रूरत के हिसाब से ऑटोमेटिकली जो है यहाँ से शैम्पू को उठा लेता है और आपके स्प्रे गन तक पहुँचा लेता है। और ये इसका ढक्कन है और इसमें जो है आपको कम से कम जो है आधा लीटर से ऊपर ही आपको शैम्पू बैठता है। और इस मशीन का जो ऑटोमेटिक डिटर्जेंट डिस्पेंसर किस प्रकार से काम करता है ये हमको जानने के लिए सबसे पहले ये जो नोजल होता है उसको जानना आवश्यक है। इसके बारे में तो आप ऑलरेडी जानते होंगे। अगर हम इसको इस प्रकार से घुमाते हैं तो क्या होता है, अगर हम इसको इसको इस प्रकार से खुला रखते हैं तो जो पानी है ये पॉइंटेड फॉर्म में बाहर आता है, यानी कि इसमें प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है। अगर आपको प्रेशर कम करना है तो हम क्या करेंगे, इस पानी को थोड़ा फैलाएंगे। तो अगर हम इसको इस प्रकार से बंद करेंगे तो पानी जो है फैल के बाहर आता है, तब इस पानी का जो प्रेशर होता है वो कम रहता है। इस टांकी से डिटर्जेंट तभी बाहर आता है अगर इस नोजल में प्रेशर लो हो। तो आपको लो प्रेशर करने के लिए इसको आपको आगे लेना है। अगर आप इसको आगे लेते हैं तो ये नोजल जो है ये लो प्रेशर में आ जाता है, तब जो है इसके अंदर वैक्यूम क्रिएट होता है और यहाँ से ऑटोमेटिकली जो है आपका डिटर्जेंट जो है इस Pipe में मिल जाता है। और मैं आपको दोबारा से याद दिला दूं, अगर आपको शैम्पू स्प्रे करना है तो आपको इसको आगे रखना है, तब लो प्रेशर होता है, तब ये टांकी से जो है शैम्पू बाहर आता है। अगर आपको नॉर्मल गाड़ी वगैरह धोना है, धोने का मोड चाहिए इस मशीन में, तो आपको इसको बंद करना है। इस कंडीशन में जो है ये टांकी से आपको शैम्पू वगैरह जो है बाहर नहीं आता है। तो अगर आपको शैम्पू का फ्लो रेट जो है उसको सेटिंग करना है तो आपको यहाँ पे मशीन में एक सेटिंग दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम है। अगर ये मिनिमम में है तो आपको कम शैम्पू बाहर आएगा, अगर आप मैक्सिमम में है तो आपको जो शैम्पू है वो थोड़ा ज़्यादा आ जाता है बाहर। तो इस मशीन को कैसे असेंबल किया जाता है ये हम आपको पहले बता देते हैं। सबसे पहले आपको इसका हैंडल लेना है। हैंडल के साथ आपको एक इसके साथ एक एक्सेसरी दिया जाता है, उसको आपको लेना है और इसके ऊपर आपको सेट करना है। और फाइनली जो है यहाँ पे आपको चार स्क्रू लगते हैं, उसको आपको लगाना है। स्क्रू जो भी है आपको लगता है सभी जो है इस बॉक्स के अंदर दिया है। तो अभी आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे चार स्क्रू फिट किए हैं। तो अभी हम इसके ऊपर इसका हैंडल लगाएंगे। हैंडल जो है आपको इसके अंदर आराम से स्लाइड हो जाता है। और हैंडल के लिए जो है आपको दो स्क्रू लगते हैं, यहाँ पे एरो मार्क दिया है, वहीं पर आपको स्क्रू डालना है।
और ये जो एक्सेसरी दिया है ये आपका जो स्प्रे गन होता है उसको मशीन के ऊपर रखने के लिए होता है। उसी प्रकार उस साइड में भी हम इसको माउंट करेंगे। ये जो है ये आपका पावर कॉर्ड वगैरह लटकाने के लिए होता है। और मशीन का जो इनलेट वाटर सप्लाई होता है वो हम यहाँ पे दे देते हैं इस साइड में, और ये वाला जो हिस्सा ये मशीन पे लगता है। दोस्तों इसके ऊपर आपको Pipe लगाने के लिए आपको एक उन्नीस एम एम का Pipe लेना है, उसके ऊपर आपको एक होस क्लैंप लेना है और उसको आपको टाइट करना है। और ये जो कनेक्शन होता है ये भी परमानेंट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो Pipe है हमने बहुत छोटा रखा है। अगर आप टैप इस्तेमाल करते हैं तो आपको इस प्रकार का कनेक्शन करने का आवश्यकता नहीं है। आप जो है एक क्विक कनेक्टर चीज को आप यहाँ पे लगा सकते, तो जो क्विक कनेक्टर है इस Pipe के ऊपर बैठता है, तब जो है आपको इसको लगाने में और निकालने में बहुत आसानी होती है। हमारा जो कनेक्शन रहा है पहले से भी ये थोड़ा परमानेंट रहा है। और इस मशीन का जो मैं आपको डेमो दिखाने वाला हूँ वो मैं आपको इस मशीन को बाल्टी से आपको कनेक्ट करके दिखाने वाला हूँ। तो टैप में कनेक्ट करने का जो प्रोसीजर होता है वो बहुत ही आसान होता है। अगर आपको गाड़ी वगैरह धोना है तो गाड़ी धोने के लिए एक शैम्पू आता है, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा चीप एंड बेस्ट तरीका है गाड़ी धोने का। दोस्तों अभी हम इस मशीन को स्टार्ट कर रहे हैं। हमने यहाँ पे ये Pipe को कनेक्ट किया है। अब ये जो Pipe है हम इस बाल्टी के अंदर डाल देंगे। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता दूं, अगर आप इस मशीन को सप्लाई दे रहे हैं पानी का बाल्टी से तो आपको यहाँ पे होस Pipe को कनेक्ट नहीं करना है। और अगर आप इस मशीन को सप्लाई देते हैं आपके टांकी के पानी का, तब जो है आप इस होस Pipe को कनेक्ट कर सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि ये जो मशीन है बाल्टी के अंदर से पानी को उठा के यहाँ तक लेके आने में उसको वक्त लगता है। तो पहले क्या करना है, इस मशीन के अंदर जो प्रेशर है वो हमको बिल्डअप करना है, उसके बाद ही हम इस होस Pipe को यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो अभी हम इस मशीन को स्टार्ट करने वाले हैं। यहाँ पे जो सोप डिस्पेंसर का जो सेटिंग है वो हमने मिनिमम में रखा है और ये जो मशीन है ये अभी ऑफ कंडीशन में है। और जब मैं इस मशीन को स्टार्ट करता हूँ तब यहाँ से पानी बाहर आता है प्रेशर में। वो प्रेशर जो है पहले अभी कांस्टेंट नहीं होगा, वो हमको कांस्टेंट आना चाहिए, मतलब एक ही प्रकार का हमको प्रेशर आना चाहिए, तब तक हम इस मशीन को चालू रखेंगे। उसके बाद जो है हम इस होस Pipe को कनेक्ट करने वाले हैं। तो अभी आपने देख लिया ये जो पानी है ये अभी कांस्टेंट प्रेशर में आ रहा है, यानी इस मशीन के अंदर जो पानी के जो एयर बबल्स थे वो सभी गायब हो चुके हैं। अब इसके बाद जो है हम इसका होस Pipe को कनेक्ट करेंगे और इसका दूसरा हिस्सा जो है हम यहाँ पे कनेक्ट करने वाले हैं। दोस्तों इस स्प्रे गन में एक लॉक है, ये अनलॉक करेंगे तो ये काम करेगा, इसको हम ऐसे करेंगे तो ये लॉक हो जाएगा। तो अभी हम फिर से इस मशीन को स्टार्ट करते हैं, तब मशीन जो है अपने आप थोड़ा देर तक चलता है, उसके बाद ये बंद होता है।
आपने देख लिया, ये अभी मशीन बंद हो चुका है। दोस्तों सभी प्रेशर वॉशर जो है इसी प्रकार काम करते हैं। सभी प्रेशर वॉशर में क्या होता है, यहाँ पे आपको ऑटो कट ऑफ टेक्नोलॉजी मिलता है। मतलब ये कैसे काम करते हैं मैं आपको एक चीज़ बता दूं। यहाँ पे कोई स्विच वगैरह नहीं रहता है, जब आप इसको दबाते हैं तब ये मशीन चालू होता है। तो इसके लिए यहाँ पे कोई स्विच नहीं है। ये बेसिकली काम कैसे करता है, ये जो पूरा इसका लाइन है ये फुली प्रेशराइज्ड होता है। इसका जो आउटपुट है यहाँ पर भी फुल प्रेशर रहता है। अगर आप इसको दबाते हैं तो इसका प्रेशर कम होता है, तब जो मोटर है वो चालू होता है। इस मशीन के अंदर एक एक्चुएटर है, जब प्रेशर कम होता है वो अपने आप जो है स्विच को चालू कर देता है। तो इस प्रकार से ये मशीन काम करता है। दोस्तों अभी हम आपको एक छोटा सा डेमो दिखाने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना आपको डर्ट वगैरह पड़ा है अंदर, उसको जो है हम अभी क्लीन करने वाले हैं। थोड़ा सा शैम्पू डाल दिया हमने इसके अंदर, मिट्टी वगैरह जो है अभी भी वैसा ही है। तो अभी जो है हम इसको क्लीन करने वाले हैं प्रेशर के ज़रिए। तो अभी मैंने आपने देखा इसके सामने हाथ रखा है क्योंकि ये अभी लो प्रेशर मोड में है। अगर मैं इसको हाई प्रेशर मोड में करूं और इसके सामने हाथ रखूं तो मेरी जो हाथ की हालत जो है कुछ इस प्रकार की होने वाली है। तो अभी आप इसका कंडीशन देख सकते हैं। यहाँ पे जो है मैंने पानी नहीं मारा था, सिर्फ अंदर मारा था।
यहाँ से वहाँ तक पानी चल गया। वो जो बनाना ट्री है मेरे से यहाँ पे कम से कम 30 फीट की दूरी पे है वो अभी यहाँ से।
तो दोस्तों आपको हमेशा जो है एक चीज का याद रखना है, जब भी आप इस मशीन के लिए पानी का इनलेट देते हैं वो पानी का जो टेम्परेचर होता है वो कम रहना चाहिए, यानी कि कोल्ड रहना चाहिए, नहीं तो वार्म रहना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। क्योंकि जो पानी आप इस मशीन को सप्लाई करते हैं वही पानी जो है इस मशीन को लगभग कूलिंग भी देता है। अगर आप इस मशीन को टैप के पानी के साथ कनेक्ट करते हैं, जो टैप होता है वो आपके ओवर टैंकी के साथ कनेक्ट हुआ रहता है। दोपहर के वक्त में क्या होता है, जो पानी होता है टैंकी के अंदर वो थोड़ा गर्म होने लगता है। तो आपको याद रखना है हमेशा इस मशीन के लिए जो आप पानी देते हैं वो हमेशा ठंडा होना चाहिए, नहीं तो वार्म होना चाहिए, कभी भी गर्म नहीं होना चाहिए। अगर आप इस मशीन को गर्म पानी देते हैं तो ये जो मशीन है ये कूलिंग नहीं होगा और इसका जो मोटर है वो खराब हो सकता है।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमको ज़रूर बताएं कमेंट्स में। अगर आपका कोई भी शक है इस मशीन के बारे में आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई देता हूँ। तो अगर आपको इस मशीन को खरीदना है तो आपको कॉन्टैक्ट करना है आपके लोकल गोल्डन बुलेट के डीलर्स को, नहीं तो आप नीचे दिए हुए ईमेल आईडी को भी आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको वहाँ पे आपका नाम, नंबर और पता आपको भेजना है। उसके बाद जो है आपके जो लोकल गोल्डन बुलेट के जो डीलर्स होते हैं वही लोग आपको खुद कॉन्टैक्ट करते हैं। और दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप आपका ख्याल रखें। Thank you, have a great day, bye.